हलो गाइज, आज हम माइक्रोस्कोप से जंग, इयर वैक्स, आख और यहां तक की स्टेफिन का अमल भी देखेंगे चलिए आख से शुरू करते हैं कमरे में तेज रोशने करने पर आख की हरकत को करीब से देखना दिलचस्प है आप इसे खुद ही आईने की सामने आजमा सकते हैं बस लाइट बंद करें और चालू करें लेकिन सबसे दिलचस्प चीज किनारे पर होती है यहां पर एक लाग से ज़्यादा छूटी कोशिक आए है जरा देखिए हमने माइक्रोस्कोप को इस हद तक मैगनिफाई कर दिया कि हम इस से ब्लट सेल्स को चलते हुए देख सकते हैं कुछ कोशिकाएं ब्लट सेल्स से थोड़ी सी ही बड़ी होती है इसलिए यह एक ही लाइन में दिख रही आप चाहते थे कि हम जंग को माइक्रोस्कोप में देखे लेकिन हमें कहीं भी बड़िया उधारन नहीं मिला इसलिए हम इस चाकू में जंग लगाएंगे हमें बस इतना करना है कि चाकू पर नमक डाल कर हाइड्रोजिन पैरॉकसाइड की कुछ बूंदे डालनी है कुछ ही मिंटों में केमिकल रियाक्शन होने लगा जिसके दोरान कुछ गय से निकली हमें अभी से ही इसका नतीजा दिखने लगा और कुछ घंटों बाद इसमें खुबसूरत सा जंग लग गया तो अब इसे माइक्रोस्कोप के नीचे देखते हैं ये बहुत खुबसूरत है ये क्रिस्टल लमक से मिला हुआ आईरन ऑक्साइड है लेकिन ये सिर्फ हमारा अंदाजा है हम केमिस्ट्री में इतने अच्छे नहीं है ये हमें किसी गरह की सता की याद दिलाता है अगर आप माइक्रोस्कोप के नीचे स्मार्टफोन की डिस्प्ले को देखें तो कैसा रहेगा हो सकता है कि स्क्रीन के अंदर कुछ बॉने दोड़ रहे हो लेकिन डिस्प्ले में लाखो अलग-अलग रंगीन रोशनी की बदौलत खुबसूरत नजारा दिख रहा है इसमें सिर्फ तीन खास रंग है वो हैं लाल, हरे और नीले चलिए इसकी घड़ी को देखते है ये सफेद रंग जैसा दिख रहा है पर ये सफेद नहीं है ये यूट्यूब का लोगो है यहाँ पर सिर्फ लाल लाइट जल रही है लेकिन सफेद वाली जगह पर तीनों रंगों की लाइट जल रही है किसी ने हमें लिखा कि वो पैसा देखना चाहते हैं चलिए 20 यूरो लेते हैं पता नहीं वो लोग इतनी बारिक डीटेल्स कैसे प्रिंट करते हैं इस पूरे तारे पर अलग-अलग भाशाओं में 20 यूरो लिखा हुआ है लेकिन ये हमारी नंगी आँखों से नहीं देखा जा सकता इसका होलोग्राम आधा पार दर्शी है इसलिए हम इस पर बहुत सारी गंदगी और बाकी कच्रा देख सकते हैं लग-बग सभी पिक्चर को बड़े प्रिंट पर बनाये जाता है ताकि आप उन्हें गलत साबित ना कर सकें हर किसी के कान में एक चीज होती है जिसे कान का मैल या एरवैक्स कहा जाता है तो चलिए उस पर भी एक नज़र डाल लेते हैं ये एक आधी पारदर्शी भूरी चीज है जिसमें कई बुलबुले होते हैं खास बैगनी रोशनी चालू करने पर हम इसे और सही से देख सकते हैं सबसे दिल्चस्ट ये बड़े बाल है ये माइक्रोस्कोप के नीचे देखने की बज़र से हमें इतने बड़े दिख रहे हैं आम तोर पर ये बहुत छोटे बाल होते हैं जो लगबग हर इंसान की कान में पाये जाते हैं अगर आप चाहें तो आप किसी के कान के बाल देख सकते हैं ये बाल आसानी से देख जाते हैं इसमें किसी तरह की एक स्टिक भी है हमारे विवस में से एक ने हमें कहा कि यूरीन और गुर्दे की पत्री देखने के बाद अब हम मल देखना चाहते हैं और हमारे विवस से हमारे संबंध काफी अच्छे हैं इसलिए हम उनकी बाट टाल नहीं सकते तो आज हम आपको माइक्रोस्कूप के नीचे मल दिखाएंगे जाहिर है अपना नहीं स्टेफन का हमने पहले इसे देखा कि ये देखने में दिल्चस्प है या नहीं क्योंकि अगर हमें दिल्चस्प होगी तो आपको भी होगी इसका मल लेना कोई मुश्किल काम नहीं है क्योंकि हमें लगता है कि हैंस्टर हर मिनिट शौच करते हैं खास कर तब जब ये आपके हाथ में हो हमें ये बहुत थोड़ा सा चाहिए हमने इसमें एक बून पानी डाला और थोड़ा तोड़ दिया हाँ तो ये तयार है हम ये इतना घिनोना भी नहीं दिख रहा हम पचे हुए खाने के टुकडे और कई अलग-अलग तरा के क्रिस्टल्स देख सकते हैं शायद ये कुछ बीजों के खोल हैं जिन्हें पचाया नहीं जा सकता हमें हर जगा बाल दिख रहे हैं और ऐसी स्प्रिंग जैसी चीज भी हम शायद ये एक पैरसाइट है या फिर स्टीफन का डियने है हमने थोड़ा और जूम किया और हमें बहुत सारे बैक्टिरिया दिखने लगे जो हर जगा है आखिरकार इनसानों और जानवरों दोनों में बैक्टिरिया खाने को बचाने में मदद करते हैं इसके बाद हम जंगल में गए जहां हमने कई कोन इखटे किये हर कुन सदाबहार पेड़ों की बढ़ने में मदद करता है इसके अंदर दरजनों छोटे हेलिकॉप्टर होते हैं जो गिरते वक्त घूमते हैं जिसकी बदौलत ये अपने पेड़ से दूर उड़कर चला जाता है लेकिन इससे पहले कि हम इसे माइक्रोस्कोप में देखें हम आपको एक बढ़िया ट्रिक दिखाते हैं अगर आप कौन को एक ग्लास के तल पर चिपका कर उसमें पानी भर दें तो दो घंटे के बाद ये पूरी तरह से बंद हो जाएगा जादू और इसके उलट अगर आप इसे गर्म जगा पर रख दें ये अपने आप खुल जाएगा और अपने बीच छोड़ देगा इस वज़ा से ही ठंड के मौसम में कौन बंद हो जाते हैं और बीच नहीं छोड़ते हैं क्योंकि ऐसे वो वसंद तक जिंदा नहीं रह पाएंगे लेकिन जब गर्मी होती हैं तो कौन खुल जाते हैं और इनकी बीचों से नए पीड बन जाते हैं चलिए इन्हें माइक्रोस्कोप के नीचे देखें इस दिल्चस्प स्रक्चर को देखिए ये एक भुलभुलया की सुरंगों की तरह दिख रहा है जिनके अंदर गेंदे फसी हुई है हो सकता है कि ये किसी और चीज के बीज हो या सिर्फ ये किसी तरह का साचा हो अब इन स्प्रूस के पौदों पर नज़र डालते हैं ये बाहर से आम पौदे जैसे दिखते हैं लेकिन अंदर से काफी हलके हैं ऐसा इन सफेड डॉट्स की बज़ा से है ये डॉट्स शायद अपनी खास गंद छोड़ने का काम करते हो अब हम इसे क्रॉस सेक्शन में देखेंगे यहां हम आगे पैदा होने वाली एक नई स्प्रूस की शाखा के तने को देख सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले नहीं तो आप आने वाली दिल्चस वीडियो मिस कर सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो आने वाली दिल्चस वीडियो मिस कर सकते हैं